है दोस्तों मैं हूँ इक्रम और आप देख रहे हो गैजट होम दोस्तों आपको वीडियो के टाइटल को देखकर ये समझ आही गया होगा कि ये वीडियो किस बारे में है तो जी हां मैंने अपना पहला DSLR ले लिया है और ये है Canon का 200D तो दोस्तों अब आपको मेरे वीडियो में वो क्वालिटी वारी प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि अब आपको जो भी वीडियो मिलेगी वो बिल्कुल इसी केमरा से मिलेगी और आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी कंटेंट मिलने वाला है और दोस्तों इसके साथ ही मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये जो Canon 200D कैमरा है ये मैंने अपनी यूट्यूब की मनी से लिया है अगर मैं फ्रैंकली कहूं तो यूट्यूब मनी से नहीं लेकिन जो पैसे नहीं पाता तो चलिए बीना किसी देरी के लेट्स के स्टार्डेड तो दोस्तों ये है हमारा Canon 200D और मैंने इसे सिंगल किट लेंस के साथ लिया है लेकिन दोस्तों मैंने इसके साथ लिया है प्राइम लेंस जिससे आपको बहुत ही अच्छे ब्लर बैक्रांड वाली वीड में बता दो मैं आपको इसका एक रिब्यू दरने की कोशिज जल्दी करूंगा तो चलिए बॉक्स के सील को कट करते हैं तो मैंने सील को कट कर लिया और हम बॉक्स को ओपन करते हैं दोस्तों सबसे पहली चीज हमें मिलती है यहां पर यूजर मैनुवल जो की काफी ज्यादा मोटा है तो अगर आपके पास टाइम है तो इससे आप बढ़ सकते हो मैं इसे साइड में करता हूं और यहां पर हमें फिर से मिलता है एक यूजर मैनुवल यहां पर आपको कुछ वारेंटी काउड्स मिलते हैं इनसाथ में आपको यहां पर कैनन का कॉम्पलिमेंटरी वर्क्स आपका ओफर मिलता है इन सब चीज को हम साइड में करते हैं यहां पर सबसे पहले मिलती है रिए इस्के बैटरी दोस्तो इसे काफी अच्छे से रैप किया गया है ताकि इससे कोई भी नुक्सान ना हो दोस्तो फैनली मेरे हाथ में यहाँ पर कैनन का किट लेंस जोकी 18-55 mm का है और यहाँ पर आपको आपको अटो फोकस एंड मैनुवर फिरकस दूनों ही मिलता है यहाँ पर आपको ऐस्टैपलाइजर भी मिल जाता है और दोस्तो यह एक कमरों अपको में होल्ड करको चली हम सुभी चीज़ों को साइड में कर देते हैं और यहाँ पर अपने कैमरा को देहते हैं कैमरा को भी काफी अच्छे से र्याद किया गया है हम इसे बाहर निकाल लेते हैं दोस्तों यहाँ पर जो पहली चीज मैंने नोटिस की है यह डीसलार होने के बाउजीत यह काफी ज्यादा छोटा है और यहाँ पर यह काफी प्रेमियम भी लग रहा है मुझे इसे पकड़ने में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है और यह काफी प्रेमियम फिनिश भी मुझे दिखाई दे रही है यहाँ पर इस कैमरे की जो मेन हाइलाइट है कि यह जो स्क्रीन है यह पूरी तरह से टिल्ट हो जाती है इसलिए यूट्यूब वीडियो के लिए काफी ज्यादा अच्छी है दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे बटन्स देखने को मिलते हैं तो मुझे भी इसके बारे बीडियो मोर्ड में कर देंगे तो simply आपका वीडियो सुट होना start हो जाएगा यहाँ पर आपको बहुत सारे मोड्स मिलते हैं जिनम्हें पहले सभी आटो मोड में है तो अगर आप एक बीगिनर हो तो simply आटो मोड में जाए और स्टार्ट कर दिजे अपनी recording यहाँ पर आप यूट्यूबर हो तो आपको एक्स्टर माइक लगाने के जुरत पड़ती ही है इस जगह पर आपको इसके स्ट्रैप को होल्ड करने के लिए पिन मिलती है यहाँ पर आप डारेक्ली इसके स्ट्रैप को लगा सकते हो और दोस्तों फाइनली कैमरा की जो क्रीसिंग है वो काफी दोसे जगह तो आपको बैटरी का अपार्ट्म स्ट्रीं मिलती है इसे ऊपन करने के लिए आपको इसे पेछे की सईट क्युक्स और सिंप्ली आपको इसे opened कर सकते हो यहां पर आपको बैटरी अपस्षे काड्म स्ट्वाट्म स्ट्रैप स्ट्राइप मिल pencil लगाना होता है अपने लैप्टोप या तो मुबाइल में इसके फाइल को ट्रांसपर कर सकते हो चलिए अब मैं आपको इसके लेंस को लगा कर दिखाता हूं कि ये केमरा देखने में कैसा लगता है मैंने इसे खोल लिया है और यहां पर आपको लेंस के भी पीशे के डखन को उपन करना है तो इसे लगाना बहुत ही असान है यहां पर आप एक वाइड डॉट को देख सकते हो इस वाइड डॉट से आपको लेंस के वाइड डॉट को मिलाना है जैसा कि आप यहां पर देख सक लग रहा है यह 1855 का जूम लेंस एंड दोस्तों फाइनली अब आपको मेरी वीडियो में क्वालिटी वाली प्राब्लम नहीं होगी क्योंकि बहुत जल मैं इससे ही वीडियो सूट करूंगा और आपको आने वाली वीडियो में काफी कमाल की क्वालिटी देखने को मिलेगी औ ताकि मैं आपको इसका एक रिव्यू दे पाऊंँ दोस्तों फाइनली मैंने एक बात और नोटिस की है कि यह कैमरा काफी हलका है इसलिए मैं इससे ब्लॉगिंग भी कर सकता हूँ तो अगर आप मैंने ब्लॉग चैनल को विजिट नहीं किया तो आप कर सकते हो लिंक डिस्क इसकी विडियो चैनल को सबस्क्राइब कर देए नीचे आपको आपको आएसे के-सी अगले वीडियो में आज के लिए इतना ही जय हिंद वन दे मातरों